जैसरे किष्णु, स्वागत आप सभी का मेरे अच्छ स्वारत द्वा यूट्यूब चैनल पर आज मैं आपको कार्तिक मास के अठाइस में अध्याय की कता सुना रहा हूँ आज की अध्याय में कार्तिक मास के उद्यापन की बिदी है किस पकार से कारतिक मास का उद्यापन करना चाहिए, क्या मैत्व है, किस किस चीज़ का दान दिया जाता है, कारतिक मास के उद्यापन में क्या क्या सामान का प्रयोक किया जाता है, और इसका मैत्व क्या है, भगवान की किस पकार से पूजा की जाती है, कारतिक मास का तुम को छोड़कर किशमित इतना सामर्त हैं नाराजी कहते हैं कि कार्व्त करने वाली के उध्यापन की विदी सुनू कार्त क यूगत्चतुर्दशी को ब्रत की संपूर्ता के लिए उध्यापन करें तुलसी के ऊपर मन्णब बनावें तोरण यूगत्चार दौर पुस्प हुआ वहां पर मंदब बनाना चाहिए मंदब न बना सकें तो वहां पर आप एक चौकी पर ही भगवान विश्णु की साल ग्राम जी की स्तापना करें और वहां पर चार द्वारपल बनावें पुन्यसील जए की hopping जई और बिजय यह भगवान विश्णु के द्वारपש नहीं कि मूँल देश में चार रहों के सोवा यूग्द मनुहर सरवतो भध्र चोकी बनावे उसके पास पंच रत्न यूग्द कलस इस्ताफित करें यानि सरवतो भध्र का एक सर्वतोबद्र बनाये जाता है एक चोकी पर मनणब बना चोक पूरा जाता है जिसमें सर्वतोबद्र की पूजा हुती है वह बना वैं वह ना बना सके तो स्वास्तक चिन चावलों से बनाना चाहिए रंगीन चावलों से और उनके पास ही कलस की स्थापना करनी चाहिए स्वस्तिक बाचन यानि भगवान गड़ेजी का आवान करते हुए संक चक्र गदाधारन की हुए रेश्मी पीता मर्युक्त लच्मियुक्त भगवान का पूजन करें ब्रतवाला मन्णप में इंद्राधी लोगपालों का पूजन करें भगवान गड़ासी को जागे त्रोदसी को देवो ने इस्तुति की चतुरदसी को देखे गए पूजे गए इसलिए चतुरदसी को द्यापन करना चाहिए गुरु की आज्या से सुवण की विष्णुजी की मूर्ती बनाकर सोशड़ पूजन करें यानि एक मन्णप में एक चोगी पर भगवान विष्णु की स्तापना करें कलस्की स्तापना करें वहां पर सभी देवताओं का पूजन करें एकासी के दिन भगवान की पूजा की जाती है द्वासी को दिन भगवान को जगाया जाता है त्रोदसी को सभी ने भगवान के दर्शन किये चतुरदसी और पूरण मासी को द्यापन किया जाता है फिर सय्यादान करें सय्या सोने की अत्वा चांदी की यता सकती रंग युक्त हूँ रेशम के सूत्र से मिली हो अत्वा सूत्र से उसके उपर रुई युक्त विछोना विछावें यानि सय्यादान करनी चाहिए सइयादान में रूई की बस्तर का प्रयोग करना चाहिए रूई की बस्तर का या गरम बस्तर का प्रयोग करना चाहिए सपेद बस्तर तकिया डुपट्टा खडामू छत्र दीप बड़ा सीशा कंगी अन्यन सलाका ब्रस केंची मोली सिनूर कोकुम लोंग इलाची कपूर घोरोचन काजल लाल बिंदी सुगंदित पान विड़ा माला और अपने जो वी प्रिय बस्तु हों आपकी चितनी वी सामर् पिलकार से उद्यापन करना चाहिए विश्णु भगवान दामूदर को सहीया दान करें इन सब बस्तों को अरपन करें उसकी प्रिति के लिए दान करें पर इस्त्री युक्त ब्राम्मर का बस्त्र आभूसन पूजन करें डुपट्टा भगवान को अरपन करें भगवान को आवुसर्दे, सोना, चांदी, तामा, पीतल के पास्त्र, फिर भीश्म पंचक ब्रत की समापती की आर्थ, चांदी के दीपक दान करने चाहिए, जिनोंने भीश्म पंचक के ब्रत रखे या पूजा की उनको दीप दान करना चाहिए, दीपक चांदी का दीपक बना करके दान करना चाहिए। ओम नमो भगवते बासदेवाय मंत्र का जाप करते हुए तिल और खीर की आहोतिया देनी चाहिए। विश्णूजी की प्रसंता के बास्ते देवताओं का अवन करें, कत्यायन माता की आराधना करें, सांती के लिए अवन करें, विश्णूजी की प्रिति के बास्ते दक्षना देनी चाहिए, जो लोग पूरे महीने ब्रतकता सुनते हैं, उनके ब्रतकता का मैद तो तभी मिलता जब ब्रामर को दक्षना देते हैं इसलिए यतासक्ति दक्षना देनी चाहिए आप भी यतासक्ति दक्षना दे सकते हैं मैंने पेटियम नमर साइड में त्याल दिया है जो भी आपकी शिद्दा हुए विश्णुजी की प्रिती के लिए दक्षना दे फिर ब्रत करने बाले देवता और तुल्सी का पूजन करें कपलागों का दान करना चाहिए ब्रत का उद्यापन देने वाले गुरु की इस्त्री सहथ पूजन करना चाहिए उसके आशिरवास से विश्णु जी की प्रसन होते हैं इस व्रत से साथ जनमत का पाप दूर हो जाता है और उद्धार होत मद्ध का पूजन करें पर ब्राम्मड का पूजन करें गो से युक्त वह पूजा करनी चाहिए यानि पूरण मास्वि को ब्राम्मड की पूजा करनी चाहिए तिल और खिर सेवन करना चाहिए विश्णु जी की प्रसंता के बास्ते स्रपत्नी ब्रामण का पूजन करें रादा कृष्ण की भावना से बस्त आवुसर इत्यादी दान करें यानि ब्रामण और ब्रामणी के निवित बस्तर का दान करना चाहिए भगवान विश्नु और माता लच्मी की प्रसंता के लिए इस पगार द्वारपाल और कोवो को मारजन चूहा कुत्ता चांडाल इनको अन्न देव पीछे हाथ जोड़के प्रातना करें हे देव आज मेरा पूजन संपूर हुआ तुम्हे नमस्कार है इस पगार प्रातना करके देव देव के लिए आर्द दे हे लच्मी के पती खीर सागर में रहने बाले तुम्हे नमस्कार है लच्मी सहत आर्द को स्विकार करें जिनके इसमनर से और नाम के प्रवाव से तप यग क्रियाए करम की संपूरता हुजाती है उन अच्छत को में नमस्कार करता हूं ऐसे विदिवर पूजन करना चाहिए पूरण मासी को विष्णी जी की प्रसंता के अर्थ दीप मालका करने चाहिए यानि पूरण मासी वाली दिन मंदर में दीप माला यानि ग्यारा दीपा कम से कम जलाने चाहिए वह मनुस्य संपून फल को प्राप्त करता है, ब्रत करने बाला ब्राम्मर को खीर खिलावे देख्षिना दे, पूरमा को जल्ग का दान करें, मित्र और गुरु युक्त भोजन करें, कार्तिक और माग की यही बिदी है, बैसा की भी यही बिदी है, नारा जी कहते हैं कि जो को विश्पकार कार्तिक का ब्रत करता है, वह है पाप छोड़कर विश्णु लोग को जाता है, सब तीर्थ दान में जो फल प्राप्त होता है, वह है कार्तिक मास के उद्यापन करने से प्राप्त हो जाता है, उस इंसान का जीवन सपल है, जो कार्तिक मास का उद्यापन करता ह ब्रामण के लिए दान देता है भागवान विश्मु प्रसन्न हो जाते हैं कार्थक मास में भागवान की पूजा तुलसी माता की पूजा गो माता की पूजा करनी चाहिए भागवान सालग्राम पर तुलसी मंजरी अरपन करनी चाहिए पीपल ब्रक्य के नीचे दीपक जला क करके 108 परक्रम करने चाहिए इस से सभी मनुकामना पूरी हो जाती हैं। जैसे सा मर्त हूँं उस कार से दान देना चाहिए जो लोग पूरे कार्वक के महिने की कथा सुनकर फिर ब्राहवन को दान देते हैं। उनके संपूरी जीवन के पाप नश्रावच जाते हैं। सूत जी कहते हैं कि उद्ध्यापन करने की सक्ती हो वह पूर्ता के साथ ब्राम्मण को बूजन करावे और गो का पूजन करें ब्राम्मण को पूजन करें पीपल और बढ़ का पूजन करें रिशी लोग कहते हैं कि पीपल और बढ़ पूजन ब्राम्मण के तुल्ल होता हैं सब रक्यों में स्रेष्ट है सूती जी कहते हैं पीपल ब्रह्माजी का रुपमाना जाता हैं इस पकार से इनका पूजन करना चाहिए जो इनका पूजन करता है उनकी सभी मनों कामनाय पूरी हो जाती हैं कार्टगमास के उद्यापन के जो लोग इस विदी को सुनते हैं उनको पूरा फलपराप्थ होता है इस पकार से कार्टगमास मास के उद्यापन की जो विदी है यह संपूर विदी थी इस पगार से जो लोग कार्तक मास का उद्यापन करते हैं उनके कई जर्मों के पाप दूर हो जाते हैं पित्र भी प्रसंद हो जाते हैं और मनुखामना पूरी होती है इस दन पीपल ब्रक्य के नीचे भी दीपदान क क करने का भड़ा मैत्व है भगवान स्वीदीपग टीपग ना दे सके तो उसकी दक्थना दे इसलिए उनके पूरे महीने का पुन्य प्राप्त होता हूं करते हैं उनके मांसिक बाद चिक कार्मिक सभी पापनेश्ट हो जाते हैं और उनको बेकुम लोग की प्राप्ति होती है बोल रादा कुष्ण वगवाद